चर्चा कर इनके विषय के बारे में चिंता जताई जाती है। यहाँ यह कहना भी उचित होगा कि अब धीरे धीरे श्रमिक ट्रेड यूनियंस की भूमिका के बारे में संदेह कर उन पर कम विश्वास करने लगे हैं। उनके बहुत सारे कारण हैं और यह आज अचानक नहीं हुआ है। उन्नीस सौ इक्यानवे में लिबरलाइजेशन के बाद से ही श्रम संगठनों का ग्राफ नीचे की ओर आने लगा था और अभी तक थमने का नाम नहीं ले रहा है। उसके बहुत सारे कारण हैं। नंबर एक, नियोक्ता का श्रमिकों के हितों पर या श्रमिकों के वेलफेयर पर ध्यान देना। अब कोई भी प्रोग्रेसिव एम्प्लॉयर श्रमिकों के हितों का पूरा पूरा ध्यान रखता है। नंबर दो, श्रमिकों की संख्या में निरंतर या तो तकनीकी विकास, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, मॉडर्नाइजेशन, मशीनीकरण, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग होने के कारण कमी आ रही है। नंबर तीन, श्रमिकों की शिक्षा का स्तर अब पहले के मुकाबले में सुधर गया है। अब 1960 के दशक का अनपढ़ वर्कर नहीं, अब पढ़ा लिखा वर्कर आने लगा है। वह अपने हित और अहित दोनों को समझता है। नंबर चार, श्रम संगठनों की संरचना और उनके मूल्यों का ह्रास हुआ है। नंबर पांच, श्रम संगठनों की जो भूमिका है वह आपस में मल्टी यूनियन होने के कारण तनावग्रस्त रहती है और श्रमिक उनसे दूर होता है। नंबर छह, सामाजिक मान्यताओं में बदलाव के कारण श्रमिकों के नेताओं की या श्रमिक नेताओं की समाज में स्वीकार्यता में कमी आई है। नंबर सात, एक ही इकाई में कई कई श्रम संगठन होना और आपस में लड़ते रहना। नंबर आठ, वीक फाइनेंशियल पोजीशंस। अब यूनियनों को चंदा नहीं मिलता तो यूनियनों के पहले जैसे गोल्डन पीरियड नहीं रहा। नंबर नौ, तेजी से गिग वर्कर्स, प्लेटफॉर्म वर्कर्स या अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वर्कर की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है, जिनको ना समाज रोकने की कोशिश कर रहा है और सरकारों ने भी अभी इस ओर अपना ध्यान नहीं दिया है। नंबर दस, सरकार और समाज की बदलती सोच या उनके सोचने का नजरिया ट्रेड यूनियन के प्रति कुछ अलग हो गया है। इन्हीं कारणों से यह प्रश्न बार बार उठता है कि श्रम संगठनों का भविष्य क्या हो? इस विषय को जानने के लिए हमें थोड़ी सी इसकी गहराई में जाना पड़ेगा। Unions करती क्या हैं? Unions वर्कर को, श्रमिक को एक पावरफुल, एक जोरदार, एक शक्तिशाली तरीके से इकट्ठा कर उनकी collective वॉइस को, सामूहिक आवाज को management तक पहुंचाती है। जो उनके अंदर dissatisfaction, असंतोष की भावना या frustration, जो उनके अंदर घुटन होती है, उसको वह बाहर करती है। जो लोग उद्योगों में उनकी यूनियनों के साथ काम करते हैं, वह उनको सुरक्षा प्रदान करती है, उनको प्रोटेक्शन देती है और उनको उनके वर्क प्लेस पर, उनके कार्यस्थल पर सुरक्षा, स्वास्थ्य और वेजेज या मजदूरी में या उनकी तनख्वाह में किसी तरह का discrimination नहीं होने देती है और वह श्रमिकों के हितों का पूरा पूरा ध्यान रखती है। यह श्रमिक संगठनों का मूल उद्देश्य है। अब हो क्या रहा है, जो आज का परिप्रेक्ष्य है, जब एम्प्लॉयर ही इन सब चीजों का ध्यान रखेगा, क्योंकि अब एम्प्लॉयर को समझने लगा कि जब तक मैं श्रम का मूल्य नहीं करूंगा तब तक मैं ग्रो नहीं कर सकता, क्योंकि आज श्रमिक का हित करना, उसको अपनी पूंजी के हित के बराबर रखना पड़ता है। यदि वह नहीं करेगा तो ग्रो नहीं कर सकता। Trade unions के बारे में जो trade unions की जानकार हैं, जो trade unions पर काम करते हैं, जैसे मेरी संस्था वीके डायनामिक लीडरशिप सेंटर, ऐसे और बहुत सारी संस्था हैं। इस तरह की एक संस्था है एक्सेलराई, उनके प्रोफेसर जो लेबर इकोनॉमिस्ट भी हैं, के आर श्याम सुंदर जी कहते हैं, trade unions in India are not sync with the changing work place. बदलते माहौल में वो अपने आप में बदलाव सिंक्रोनाइज नहीं कर पा रही हैं। They are doing lot of work, वो बहुत काम कर, कर रही हैं, लेकिन वो उन चीजों को काम नहीं कर रही हैं, उन इमोशंस को, उन सोच को, उन भावनाओं को, उन आइडियोलॉजीज को आगे नहीं ला पा रही हैं जिनसे श्रमिक का हित हो। Their argument is loud, वो अपनी बात बड़े जोर शोर से कहते हैं, बड़े लाउड तरीके से कहते हैं, बट उनके पीछे कोई बैकग्राउंड में एविडेंस नहीं होता।
Do you see a vision document? उनके पीछे कोई Trade Unions का ऐसा कोई विजन डॉक्यूमेंट नजर नहीं आता, या ऐसा कोई उनका पाथ प्रोग्रेस का व्हाइट पेपर नजर नहीं आता जिससे वे अपने सुरक्षित भविष्य की गारंटी दे सकें कि उनका भविष्य क्या है। This is where the state and employers have foxed them and countered them through evidence. जबकि वास्तविकता यह है कि इस भारत सरकार या राज्य सरकारें और या एम्प्लॉयर्स उनको अपने डॉक्यूमेंट के साथ, अपनी अच्छी नीतियों के साथ, अपने एचआर पॉलिसीज के साथ या स्टेट रूल्स के साथ यह प्रूव करती हैं कि वह उनके श्रमिकों का हित साधने में पूरी तरह सक्षम है और निरंतर प्रयासरत है। इस बारे में जो भारत की सबसे पुरानी श्रमिक संगठन है एटक का क्या कहना है? एटक के रामेंद्र कुमार जी कहते हैं, we are facing the toughest time. हम अब तक का सबसे कठिन समय से गुजर रहे हैं और हम उसको करेक्ट करने का भी अभी ठीक से नहीं सोच पा रहे हैं कि क्या तरीका है कि हम उसको ठीक कर आगे बढ़ सकें। We are facing the toughest time and time now, and there is nothing I can tell you correctly on how to overcome is right way. इसी तरह से जो सीटू के नेशनल प्रेसिडेंट ए आर सिंधु हैं, उनका कहना है कि हम उन टेक्नोलॉजीज का, उन तकनीकी का ठीक से एडॉप्शन और मोबिलाइजेशन नहीं कर रहे हैं जो आज के उद्योगों के लिए परमावश्यक हैं। हमने कुछ काम करना चालू किया है लेकिन अभी उतना नहीं हुआ है जितना हमें करना है। Adoption of technology for mobilization outreach is must. We have started doing it. The second of union are now shifting gear from being top down to bottom up. पहले वे ऊपर से चलती थी, अब नीचे से ऊपर की ओर जाना पड़ेगा। ड्यूरिंग द लॉकडाउन, ये पेंडेमिक के लॉकडाउन के पीरियड में the success of coal workers strike and defense factory workers strike told us that it's the regional leaders or sectorial leaders who will increasingly help the trade union movement to survive and thrive is तो environment, the slow death of public sector, very interesting, बहुत बढ़िया बात है। The slow death of public sector companies have harmed the unions. आज जो पब्लिक सेक्टर खत्म किया जा रहा है धीरे धीरे, उससे यूनियंसों को बहुत क्षति हुई है। परंतु आने वाले समय में become the stronger push to the workers welfare, here technology will play big role. तो आने वाले समय में तकनीकी, जैसे जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज बढ़ेगा और डिजिटलाइजेशन का एरा आएगा, तो यह हमारे लिए नंबर भले ही कम हो लेकिन अच्छा होगा, ऐसा उनका मानना है। नंबर तीन बात कहते हैं, जो आरएसएस के प्रमुख हैं श्री मोहन भागवत जी, उन्होंने भारतीय मजदूर संघ को कहा, भारतीय मजदूर संघ functionaries nearly the same thing, everyone in the country should get justice. For the purpose, new ways of trade union works needs to be designed according to the change in time. जैसे जैसे समय बदल रहा है, भारतीय मजदूर संघ में जो लोग काम कर रहे हैं, जो आरएसएस के लोग भारतीय मजदूर संघ से जुड़े हुए हैं, वह अपने आप में उन बदलावों को तेजी से स्वीकार करें जिनकी आज आवश्यकता है। इसके अलावा जो प्रेसिडेंट इंटक के हैं संजीव जी, उनका कहना है trade unions no doubt have to give attention to the problems of their members. उनको अपने सदस्यों की जो समस्याएं उनको ध्यान देना पड़ेगा, जो उनकी working conditions and other conditions of employment, जो उनके रोजगार की कंडीशंस है, दशाएं हैं, उनसे संबंधित हैं। These must be given due consideration and effective step must be taken for their redressal. जो उनके सॉफ्ट फ्लोर पर, जैसे अभी 2013 का नया एक एक्ट आया जिसको पॉश बोलते हैं, प्रिवेंशन ऑफ सेक्सुअल हरासमेंट, उनके रिड्रेसल का तरीका और जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट में वर्क्स कमेटी है उनमें जो तरीके हैं उनको ठीक से पालन करना और उन श्रमिकों के हित को ध्यान में रखते हुए उनको ठीक से लागू करना और करवाना, यह हमारा मुख्य मुद्दा होगा। He must be able to be more effective through proper training. उन्होंने एक बात और कही कि अपने वर्कर को उचित प्रशिक्षण और उनकी काउंसलिंग की जानी भी परमावश्यक है। आज यह बात स्पष्ट हो गई है कि जब तक लोगों को हम प्रशिक्षण के द्वारा नए रूल्स रेगुलेशन से प्रशिक्षित नहीं करेंगे, नई टेक्नोलॉजी के साथ उनकी कॉम्पिटेंसी या स्किल सेट डेवलप नहीं करेंगे, हम जो नई तकनीकी है, जो ऑटोमाइजेशन है, मॉडर्नाइजेशन है, वो जो शॉप फ्लोर पर उसकी एक्सपर्टीज को लाने के लिए हमें जो कॉम्पिटेंस और स्किल सेट चाहिए, उनके लिए जो प्रशिक्षण की आवश्यकता है वो दिया जाना आवश्यक है। तो ये प्रमुख मुद्दे हैं और ये ट्रेड Unions के लोग ऐसा सोचते हैं। तो इससे लगता है कि फ्यूचर में काफी कुछ बदलाव आने वाले हैं। आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन पूरी तरह प्रयासरत है कि संपूर्ण विश्व में उसकी जो कन्वेंशंस में लेबर से, श्रम से संबंधित कानून पास होते हैं, जो नए नए डेवलपमेंट आते हैं, वह पूरी तरह लागू हों। भारतवर्ष इनमें अभी बहुत पीछे है। जो आईएलओ के कन्वेंशंस हैं उनको लागू करने में हम अभी बहुत पीछे हैं और यह श्रम संगठनों के लिए एक अच्छी बात है कि वह उनको लागू करवाने के लिए अपने आप में बदलाव लाएं, अपने जो स्ट्रक्चर है उसको चेंज करें, अपनी आइडियोलॉजी को ऑटोमाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन और न्यू रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ अपडेट कर आगे बढ़ें और श्रमिकों के हित को ध्यान में रखते हुए उद्योगों में विकास की बात करें। तो आईएलओ जो कहता है वह यह कहता है कि हमारे यहाँ इस तरह के चेहरे शॉप फ्लोर पर नजर आने चाहिए, चाहे वो किसी भी कंडीशन में, किसी भी उद्योग में, किसी भी कार्य में, वह चाहे आज का ओला का हो, वह चाहे आपका डिजिटल मार्केटिंग का हो, मैन्युफैक्चरिंग का हो, एग्रीकल्चर सेक्टर हो, वो चाहे आपका रियल एस्टेट हो, आपका हॉस्पिटलाइजेशन हो, इन सब चीजों में उन सब का रोल इस तरह होना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि दस प्रमुख मुद्दे हैं जिनकी वजह से यूनिटी is strength, एकता में शक्ति है, तो सब एक जगह रहें, यह यूनियन का पहला काम है और यह उसकी प्रमुख महत्ता है कि वह सबको एक समूह में बांधकर रखे और उन सब की बात को समझकर एक सामूहिक तरीके से प्रबंधन तक पहुंचाए। नंबर दो, जो उससे संबंधित या उस कारखाने में या उस ऑर्गेनाइजेशन में लोग काम करते हैं उनकी टर्म्स कंडीशंस और वर्किंग कंडीशंस दोनों बेहतर हों, पुराने की तरह ना हो।
नंबर तीन, लोगों के जो आईएलओ की कन्वेंशन के हिसाब से जो हॉलीडेज हैं और लीव्स हैं, वो सबको मिले। आज हो क्या रहा है कि जहाँ Unions मजबूत हैं वहाँ मिलते हैं, जहाँ कमजोर हैं वहाँ नहीं मिलते हैं। अभी भी भारत में स्टेट वाइज इन सब में बहुत डिफरेंस है अभी भी, और सेक्टर वाइज, इंडस्ट्री वाइज बहुत डिफरेंस है। तो इन सबको ठीक किए जाने की आवश्यकता है। यह union का एक महत्वपूर्ण मुद्दा हो सकता है, इसलिए उसकी इंपॉर्टेंस है। हायर वेजेज, भारत में प्रोडक्टिविटी लो है, इसको कोई नहीं नकार सकता। उसके बहुत सारे अन्य कारण हैं, लेकिन वेजेज भी बहुत कम हैं। यदि आप इंटरनेशनल लेवल पर वेज देखेंगे तो हमारी वेजेस बहुत कम हैं। उनको प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जाए और उनकी वेजेज भी बढ़ाई जाए, यह भी एक श्रम संगठनों का प्रमुख मुद्दा है। नंबर पांच जो उनके महत्व को बढ़ाता है, मोर केयर्स, एचआर पॉलिसी वक्त बनाते वक्त और पर्सनल पॉलिसीज बनाते वक्त एम्प्लॉय की, श्रमिक के हितों का ध्यान रखा जाए, उनका और उनके परिवार का, चाहे वो सोशल सिक्योरिटी का मुद्दा हो, उनकी हेल्थ और वेलफेयर का हो, उनकी सैलरी वेजेज स्ट्रक्चर का हो, या और किसी चीज का हो जो उनके हितों से जुड़ी हुई है, जैसे क्रचेज है, कैंटीन है, स्कूल्स है, हॉस्पिटल्स हैं, डिस्पेंसरीज हैं, इन सब का हो, ट्रांसपोर्टेशन है, इन सब का पूरा पूरा उनका हित लाभ देखना trade union की इंपॉर्टेंस को बढ़ाता है। नंबर छह, जो बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है आज, क्योंकि हायर एंड फायर का जमाना लोग मानने लगे हैं, तो फाइनेंशियल सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी, किसी की भी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और उसकी सिक्योरिटी बनवाना, बनाकर रखना, उसके एम्प्लॉयमेंट की रक्षा करना उनके लिए एक महत्वपूर्ण विषय है, जिससे श्रम संगठनों का महत्व और बढ़ जाता है। नंबर सात है, having someone in support, alone worker feel weak. एक एक करके हम बहुत कमजोर हो जाते हैं और इकट्ठा होकर के हम बहुत मजबूत हो जाते हैं। तो वर्कर को एक सपोर्ट चाहिए, इसलिए श्रम संगठनों की इंपॉर्टेंस हमेशा बहुत बनी रहेगी। नंबर आठ, हर किसी श्रमिक को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले, वह नेगोशिएशन मशीनरी में उसकी आवाज पहुंचे और उनका ठीक से निदान हो। तो इक्वल अपॉर्चुनिटी का मतलब यह है कि जो सो फ्लोर पर फेवरेटिज्म है, नेपोटिज्म है, या जो परफॉर्मेंस management के नाम पर discrimination है, उन सबको ठीक किया जाए और ठीक से इंप्लीमेंट किया जाए। मैं ये नहीं कहता कि परफॉर्मेंस management में जो अच्छे बेटर परफॉर्मर्स हैं उनको ना रखा जाए, लेकिन उनमें जो कुरीतियां हैं उनको दूर करने का जो काम है वह Unions के लिए उनके महत्व को और बढ़ा देता है। नंबर नौ है स्वास्थ्य और सुरक्षा। यह आज का बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है, क्योंकि अब वर्कर पहले की तरह स्लो स्पीड में काम नहीं करता, मशीन की स्पीड बढ़ती जा रही है, बहुत फास्ट हो गया है। तो इस गतिमान युग में उनकी सुरक्षा और आज के बदलते केमिकल एनवायरनमेंट में, आज केमिकल इंडस्ट्री में यदि उनकी हेल्थ एंड सेफ्टी का ध्यान नहीं रखा जाए तो कहीं भी कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो उन सब का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है और यह श्रमिक संगठनों के लिए उनकी मजबूत बनाने के लिए एक महत्वपूर्ण मुद्दा है, उनके महत्व को और बढ़ा देता है। नंबर दस है लीगल सपोर्ट। श्रम संगठनों का महत्व इसलिए भी है कि वह प्रत्येक वर्कर अपने लेबर लॉ की जानकारी या उसके अतिरिक्त अपने प्रोटेक्शन के लिए सभी चीजों की जानकारी नहीं रख सकता, लेकिन Trade Unions रखती हैं क्योंकि उनका रोल है, वो अब उनकी अप्रोच है, वो लेबर डिपार्टमेंट से, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन से मिलकर इन सब चीजों का ध्यान रख सकते हैं। इसीलिए इन दस मुद्दों के कारण श्रमिक संगठनों का महत्व हमेशा रहेगा। यदि इनमें से किन्हीं भी चीजों को हम छोड़ें तो वर्कर का अहित हो सकता है। इसीलिए ये सभी मुद्दे बहुत महत्वपूर्ण हैं और इन्हीं कारणों से श्रमिक संगठनों का मूल्य हमेशा बना रहेगा। अब बात करते हैं कि यूनियनों के लिए क्या अच्छा है। What good are union for companies and employees. अब number one, stopping unfair and underhand practices. ये एम्प्लॉय के लिए भी अच्छा है और कंपनी के लिए भी अच्छा है कि जो वहां अनफेयर प्रैक्टिसेस हैं या अंडरहैंड प्रैक्टिसेस हैं उन सबको या तो एलिमिनेट कर देना या रिमूव कर देना। तो यह एक सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है। नंबर दो, प्रोवाइडिंग ए साउंड बोर्ड। आप यूनियन वालों से कुछ भी कह सकते हैं। यह एक बहुत बड़ा मुद्दा है कि आप अपने हित की बात, आपको जितनी समझ में आती है, जरूरी नहीं है वह सही हो, लेकिन जो आपकी समझ में आती है आप उसको एज ए साउंडिंग बोर्ड खुलकर पूर्णतः अपनी सक्षमता के साथ, अपने ज्ञान की सीमाओं के साथ, अपनी दक्षता, कुशलता, अपनी वाकपटता के साथ कह सकते हैं। नंबर तीन पर हम बात करते हैं, यह कम्युनिकेशन का टू वे चैनल है। ऐसा नहीं है कि एक ने कहा और दूसरे ने सुना, आप नीचे की बात ऊपर, ऊपर के नीचे बात नीचे, तो कम्युनिकेशन पूरी तरह चरण होता है, तो कम्युनिकेशन चेन को पूरा करता है। तो यह एक बहुत महत्वपूर्ण अच्छी चीज है जिससे कंपनी और एम्प्लॉय दोनों का हित होता है। नंबर नेक्स्ट है taking up for the underdog. Underdog का मतलब है leaving HR to stake principled और न्यूट्रल स्टैंड, कि वह एक वॉच डॉग की तरह काम करती है, जहाँ गलत होगा वहीं रोकेगी, जहाँ वर्कर का हित होगा तो management को समझाएगी और कंपनी का अहित होगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ानी होगी, यह समझाना ट्रेड यूनियन का काम है। तो यह एक वॉच डॉग या अंडरडॉग की तरह भी काम करती है। नंबर नौ है funneling diverse employee need to coherent demand. यह पूरे कारखाने में काम करने वाले, उद्योग में, संगठन में, संस्था में काम करने वाले लोगों से, आज तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, सोशल मीडिया का यूज है, उनसे उनकी वॉइस कलेक्ट करके उसकी फनलिंग करके सबको ठीक से समझ के फिर अपनी भाषा में एक कोहरेंट डिमांड बनाकर management तक पहुंचाती है। तो जो बहुत सारे लोगों की आवाज है, जो कलेक्टिव बार्गेनिंग का प्रिंसिपल है, उसको यह पूरा करने का काम करती है। तो यह एक अच्छा है management के लिए भी और एम्प्लॉय के लिए भी। अब बात करते हैं कि आज की डेट में ई कनेक्टिव्स क्या-क्या हो गए हैं। नंबर वन, अट्रैक्टिंग एसोसिएट्स, आप किसी को भी अट्रैक्ट कर सकते हैं। एडजस्टेबल एनोनिमिटी। नंबर तीन है इंफॉर्मेशन शेयरिंग, आप डायरेक्ट करते हैं, आप मोबाइल पर, आज तो चैट पर बहुत सारे प्लेटफॉर्म बन गए हैं, आपका फेसबुक पेज हो सकता है, आपका लिंक्डइन हो सकता है, इंस्टाग्राम हो सकता है, या एसएमएस हो सकता है, व्हाट्सएप से आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, और बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जिनसे इंफॉर्मेशन एक मिनट में सबको शेयर होती है और सबकी वॉइस कैप्चर होती है। तो आज कम्युनिकेशन के साधन बहुत फास्ट और रिलायबल हो गए हैं, इसलिए इंफॉर्मेशन शेयरिंग बहुत फास्ट हो गई है, आप उनको पूरी तरह से शेयर कर सकते हैं। Project planning and मॉनिटरिंग, आप जो भी प्रोजेक्ट चलाएं उनकी प्लानिंग प्रॉपर कर सकते हैं, उनको कम्युनिकेट कर सकते हैं, शाम को उनकी प्रोग्रेस रिपोर्ट लेकर के उन्हें रिव्यू कर सकते हैं और मॉनिटरिंग कर सकते हैं। आपका प्रोजेक्ट चलाने से मतलब है एम्प्लॉइज के वेलफेयर के लिए, एम्प्लॉइज के प्रोटेक्शन के लिए जो भी आप स्कीम लागू कर रहे हैं। आज आपको जगह जगह जाने की, बार बार बाहर जाने की आवश्यकता नहीं है। इस ई कनेक्टिविटी से आप इन सब चीजों को जोड़ सकते हैं। नंबर नेक्स्ट है integrating demand and common grievances. आप एक पोर्टल बना दीजिए, उस पर सब लोग अपनी जब भी जिसको प्रॉब्लम होगी वो अपनी भेज देगा, वहां से आप कलेक्ट कीजिए उन सबको। जब भी आपकी management के साथ वीकली या फोर्टनाइटली मीटिंग हो उन सब में उठाइए, तो integrating demands and common grievances बड़े आसानी से हो सकता है। नेक्स्ट है इंटरेक्शन विद management. आप management को भी इंटरेक्ट कर सकते हैं। आज आपको खुद जाने की जरूरत नहीं है, आप ऑनलाइन जा सकते हैं, फोन से जा सकते हैं, व्हाट्सएप से जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट फोटोग्राफ्स भेज सकते हैं। उन सब के पॉजिटिव और नेगेटिव हैं वो अलग इशू है, लेकिन ये सब आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है फी एंड फाइनेंसेज। आज आपको एक एक की नहीं है, आपको एक टाइम दे करके सबको आप अपने बैंक अकाउंट में अपना उनका जो मेंबरशिप फी है वो जमा करा सकते हैं, या जब भी कोई आप कलेक्शन कर रहे हैं तो वो ले सकते हैं। तो ये बड़ा आसान काम होता जा रहा है। ऐसे ही वेलफेयर ऑफ एम्प्लॉइज, आपको मैसेज देना है, मैसेज लेना है, कभी बर्थडे विशेज हैं, कभी एम्प्लॉय के प्रमोशन की विशेज हैं, कभी एम्प्लॉय के फैमिली में कुछ अच्छा काम हुआ है उनकी विशेज है, किसी के बच्चे ने टॉप किया है उनकी विशेज है, किसी के बच्चे का अच्छी जगह सिलेक्शन हुआ है। तो आज पहले की तरह जो कम्युनिकेशन डिले होता था वो आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी, आप वेलफेयर की बात भी कर सकते हैं। एम्प्लॉय के या यूनियन के या management के या ऑर्गेनाइजेशन के हित में जितनी भी बातें हैं उन सबको आप वेलफेयर स्कीम के साथ जोड़कर आगे बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट है रिलेशन, सबके साथ संबंध बनाए रखना। यह आज के युग में बड़ा आसान हो गया है। आप सुबह एक कॉमन मैसेज बनाकर सबको भेज सकते हैं। तो आपको भी बदलते वक्त के साथ यूनियनों को भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, सोशल मीडिया का इस तरह यूज किया जाना आवश्यक है। आइए अब बात करते हैं कि भारत को यदि हमें एक डेवलप्ड कंट्री देखना है तो यूनियन के महत्व को समझना और यूनियन को इंडस्ट्री के महत्व को समझना, सबसे पहले राष्ट्रहित, फिर उद्योग हित और फिर श्रमिक का हित। ये जो सब चीजें हैं केवल पेपर तक नहीं रहनी चाहिए, वास्तव में इनको बनाकर management के कंधे से कंधा मिलाकर उसकी तरक्की में, उसकी उन्नति में सहायक बनने के लिए जितनी भी अपनी योग्यता, क्षमता, दक्षता, कुशलता चाहिए, वो स्किल सेट यथासंभव, चाहे हम वो लर्निंग से, चाहे री लर्निंग से या री स्किलिंग से पैदा करें, वो पैदा कर उनके सहयोग में हम सदैव तत्पर रहें। आइए बात करते हैं कि यूनियनों को भारत में प्रॉब्लम्स क्या-क्या फेस करनी पड़ रही हैं। नंबर वन, अनइवन ग्रोथ। वो कहीं बहुत ज्यादा ग्रोथ है, कहीं ग्रोथ है नहीं, तो ये एक बड़ा मुद्दा है। कुछ सेक्टर्स बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, कुछ नहीं काम कर रहे हैं, किसी की मेंबरशिप अचानक बढ़ जाती है, किसी की घट जाती है। नंबर दो है लो मेंबरशिप, क्योंकि जब मल्टी यूनियन हो जाएंगी तो नंबर कम हो जाएगा। दूसरा, वैसे भी अब वर्कर खुद अपने हित साधने लगा है, अब उसको लगता है कि मैं management से खुद बात कर लूंगा, management खुद इंटरेक्शन बहुत बढ़ा देती है, तो वह उन चीजों को करके यूनियन का आज मेंबर बनना नहीं चाहता, तो वह डायरेक्ट management के टच में रहना बेहतर समझने लगा है। नंबर तीन है मल्टीप्लिसिटी ऑफ Unions, जो भी हमने बात की, एक ही इंडस्ट्री में बहुत सारी Unions बन जाती हैं, क्योंकि हर आदमी अपना हित साधने के लिए, वह वर्कर का हित नहीं, श्रमिक का हित नहीं, उसका अपना निजी कुछ स्वार्थ होता है, उनको साधने के लिए एक नई यूनियन बना देता है। मैंने अपने 40 साल के अनुभव में यह भी पाया कि कुछ डिपार्टमेंटल हेड ही अपने कुछ विशेष लोगों से यूनियन बना देते हैं, वह उद्योग का नुकसान कराते हैं, लेकिन management को जब तक समझ में आती है तब तक वो वहां से रिजाइन कर जॉब बदल देते हैं, लेकिन उद्योग के लिए एक बड़ी समस्या खड़ी कर देते हैं। तो ये multicity of union, multiplicity of the union या तो कुछ चालाक लोगों का काम या स्वार्थी लोगों का काम है, अदरवाइज एक उद्योग में एक या अधिक से अधिक दो यूनियन है काफी है। तो यह एक बड़ी समस्या है ट्रेड यूनियनों के कमजोर होने में। अगली है इंटर यूनियन राइवलरी। जितनी Unions ज्यादा होंगी तो आपस में लड़ेंगी, कभी जाति के नाम पर, कभी धर्म के नाम पर, कभी राज्य के नाम पर। मैंने ऐसा देखा है कहीं पहाड़ वर्सेस प्लेन में बहुत झगड़ा होता है, कहीं मराठी वर्सेस मध्य प्रदेश में बहुत झगड़ा होता है, कहीं मारवाड़ी वर्सेस नॉन मारवाड़ी बहुत झगड़ा होता है, कहीं बिहारी वर्सेस महाराष्ट्रीयन का झगड़ा होता है। तो ये इंटर यूनियन राइवलरीज Unions को कमजोर करती हैं।
आगे है वीक फाइनेंशियल पोजीशन। आज जब यूनियन को सब चंदा नहीं देते, उनकी फ़ी नहीं देते, उनकी मेंबर फ़ी टाइम से नहीं देते, तो वो फाइनेंशियल स्थिति उनकी बहुत कमज़ोर होती जा रही है। पहले की तरह अब जो मैंने देखा है कुछ यूनियनों ने अपने बड़े शहरों में अपने गेस्ट हाउस बनवाए हैं, उनका श्रमिक आएगा तो वहाँ रुक सकता है। अब वो सुविधाएँ देना बंद होता जा रहा है, क्योंकि उनको मेंटेन करना या नई फैसिलिटी डेवलप करना उनके बूते के बाहर हो गया है। नंबर है लैक ऑफ़ पब्लिक सपोर्ट। आज जो आम जनता है वह भी इन चीजों को नहीं समझती, वह भी यूनियन की जगह डायरेक्ट अपने आप कर यूनियंस को कमजोर करती है। जैसे जो लोकल एमएलए है वह यूनियंस को कुछ नहीं समझते, जो लोकल सम अनवांटेड एलिमेंट्स हैं वो यूनियन को नहीं समझते, वो management को ग्रिल करके अपनी बात मनवाने की काम करते हैं। उत्तर प्रदेश का बुरा हाल होना इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। उत्तर प्रदेश में इंडस्ट्री 1960 में बहुत थी, 1980 आते आते कम हो गई और आज लगभग उत्तर प्रदेश में नेग्लिजिबल इंडस्ट्री बची है। उसके लिए उत्तर प्रदेश की जनता स्वयं जिम्मेवार है, क्योंकि उन्होंने इंडस्ट्रियल एनवायरनमेंट अडॉप्ट ही नहीं किया। वो या तो गुंडिज्म में या फेवरेटिज्म में या सेल्फ इंटरेस्ट में उलझ गए और इंडस्ट्रियल अप्रोच को, इंडस्ट्रियल कल्चर को किल कर दिया, इसलिए इंडस्ट्री छोड़कर चली गई। तो ये यूनियनों के लिए एक कुछ बड़े चैलेंजेस हैं जिनकी वजह से यूनियंस खत्म हो रही हैं। अब बात करते हैं essential conditions for success of unions, क्या होना चाहिए, वो है या नहीं है, वो कंक्लूजन में बात करेंगे। Number one, sound internal structure और ऑर्गेनाइजेशन। किसी भी यूनियन का, किसी भी श्रम संगठन का एक तो उनका अपना स्ट्रक्चर बहुत साउंड होना चाहिए, वो लोकल लेवल पर, स्टेट लेवल पर और नेशनल लेवल पर, तीनों लेवल पर। जो भारत में दस श्रमिक संगठन नेशनल कहे जाते हैं, उन सब की ये बड़ी कमी है कि लोकल लेवल के साथ कनेक्टिविटी ना तो स्टेट लेवल की है और ना ही नेशनल लेवल की है, और यदि है भी तो पॉलिटिक्स है, तो वो खुद भी है। मैंने बहुत सारे उद्योगों में, मेरे 40 साल का अनुभव है और सदैव मैंने यूनियनों को डील किया है। यूनियनों के साथ मेरे बहुत संबंध मधुर रहे हैं। मैंने चार चार नेशनल प्रेसिडेंटों के साथ काम कर उद्योगों में समझौते किए हैं। तो यह एक बड़ा मुद्दा मैंने हमेशा पाया है कि उनके बीच स्ट्रक्चरल कमी ऑर्गेनाइजेशन में वीकनेस नजर आती है कि लोकल के साथ स्टेट का या नेशनल लेवल का कनेक्शन गायब हो जाता है, कोई कम्युनिकेशन नहीं होता है और सब मनमर्जी करने लगते हैं। तो यहाँ ये अच्छा है, वो ऑर्गेनाइजेशन सक्सेसफुल है, ये ठीक करने की जरूरत है। नंबर दो है sound leadership and mythology methodological organisation. एक सिस्टम ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए जहां मेथड्स या प्रोसेस बहुत स्ट्रॉन्ग काम करें और लीडरशिप बहुत साउंड होनी चाहिए। आज तो कम्युनिकेशन में कोई टाइम नहीं लगता, इसलिए कम्युनिकेशन फास्ट होना चाहिए। इन चीजों को करना बहुत जरूरी है। वो ऑर्गेनाइजेशन अपने यहाँ Unions को ठीक महत्व देती हैं, वो यूनियन ज्यादा अच्छी सक्सेसफुल कही जाती हैं जिनमें साउंड लीडरशिप और एक सिस्टम अप्रोच पर काम किया जाता है। नंबर तीन है coherent and well convinced policy. ऐसी पॉलिसी, ऐसी नीति बनाई जाए जो सबको कन्वीनियंट हो और कोहरेंट हो, सबके सुभा मन भाती हो, सबके हित की हो। कुछ लोग यदि कुछ लोगों के लिए ही काम करते हैं तो वह ऑर्गेनाइजेशंस खत्म हो जाती हैं। ट्रेड यूनियन का एक बड़ा मुद्दा है। आप यदि किसी भी ट्रेड यूनियन के इतिहास देखेंगे, वह आज मुद्दा नहीं है, तो उनमें ये चीजें बड़ी कूट कूट कर आपको नजर आएंगी कि लोगों ने ना तो कोहरेंट वे में ना वेल कन्विंस्ड वे में काम किया, उन्होंने कई बार डिक्टेटरशिप में काम किया, उससे उद्योग भी मरे और वो खुद भी खत्म हो गए। ऐसे बहुत उदाहरण हैं, महाराष्ट्र में भरे पड़े हैं, गुजरात में आज यही आलम हो गया है। तो इन चीजों को समझने की आवश्यकता है। नंबर चार है क्लियर ऑब्जेक्टिव एंड एडहेरेंस। किसी भी यूनियन का, सक्सेसफुल यूनियन का ऑब्जेक्टिव क्लियर हो और उसका पूर्णतः पालन हो। ऐसा नहीं केवल पेपर में पॉलिसी बना दी, पेपर से कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं चलती, उसका पालन किया जाना, उसका अक्षरशः अनुपालन होना आवश्यक है। नंबर पांच है progressive labour force, skill set and new competencies. वो Unions आज सक्सेसफुल हैं जिन्होंने अपने मेंबर्स को प्रोग्रेसिव बनाया है, उनके स्किल सेट को बाय ट्रेनिंग से, management से मिलके कि मेरे यहाँ ये कमी है, ये डेवलपमेंट होने वाला है, ये आप टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं तो ये ट्रेनिंग दिलाइए, मेरे यहाँ सॉफ्ट स्किल की कमी है, मेरे यहाँ टेक्निकल स्किल की कमी है, तो वो सब चीजें, क्योंकि उद्योग को तो अपना काम करना है। तो जिन Unions ने इन चीजों को एडॉप्ट किया है, फोर्स किया है management को कि हम समझना चाहते हैं, हम कूप मंडूप नहीं बनना चाहते, हम कुएं के मेंढक नहीं रहना चाहते, हम बाहर निकलकर समझना चाहते हैं, हमें समझाइए, चाहे हमारी टेक्नोलॉजिकल कॉम्पिटेंसी हो, चाहे सॉफ्ट स्किल की कॉम्पिटेंसी हो, इन चीजों को बढ़वाने में आप हमें ट्रेनिंग दीजिए, मदद कीजिए। वो आज यूनियंस काफी सक्सेसफुल है। नंबर छह है नॉलेज, ये बहुत जरूरी है क्योंकि अब बहुत तेजी से इंटरनेशनल लेवल पर या अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा के कारण बहुत सारे लेबर लॉ भारत में नहीं वरन विश्व के अन्य देशों में भी बहुत तेजी से बदले जा रहे हैं। तो लेबर लॉ की एक एक अमेंडमेंट की जानकारी होना और उनको वर्कर के हित में लागू करवाना एक अच्छी यूनियन की पहचान है। यदि हम ये सब नहीं करते हैं, बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि जो नेशनल लेवल की यूनियन है उन्हें पहले से बहुत सारी चीजें, भारत सरकार की मंशा क्या है, किस रूल्स में क्या परिवर्तन आने वाला है, उसका इम्पैक्ट मेरे ऑर्गेनाइजेशन पर के मेंबर्स पर क्या पड़ेगा, उन सब की जानकारी होती है। तो उन सबको ड्रॉप डाउन लेवल तक, बॉटम लेवल तक पहुंचाना और उनको काम करना अब आवश्यक हो गया, तभी एक यूनियन सक्सेसफुल हो सकती है। तो ये छह मुद्दे हैं। अब इसके अतिरिक्त भविष्य में यूनियनों का रोल क्या होगा, यह जो जिस विषय को लेकर हमने यह वीडियो बनाया है वह समझने की आवश्यकता है कि भविष्य में कौन-कौन सी यूनियन है सेफ और सिक्योर हैं या सक्सेसफुल कही जा सकती हैं, जिनका महत्व सो फ्लोर पर नजर आएगा। Number one, it is linked with the broader concern for ensuring the cohesion of working people in large and diverse country. जो एक, जो भारत बहुत बड़ा और डाइवर्सिफाइड कंट्री है, उसके सबके साथ जुड़ा रहेगा, जिसके साथ कनेक्टिविटी होगी और उसके एक रूपता के, एकता के हित को इंश्योर करेगा। जो उसके वर्किंग पीपल हैं उनके इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करेगा, वही यूनियन अब बच पाएगी। नंबर या मेंबरशिप किसकी कम है किसकी ज्यादा है, इससे कोई मतलब नहीं है। तो ये ऑर्गेनाइजेशंस को अपने स्ट्रक्चर में, ट्रेड यूनियंस ऑर्गेनाइजेशंस को अपने स्ट्रक्चर में बदलाव लाना और अपनी नीतियों को बदलना बहुत परमावश्यक है। नंबर दो, इट इज इंपेरेटिव। आज इसका कोई मतलब नहीं है कि आप कितने बड़े हैं, कितने छोटे हैं, कहां काम करते हैं। आज जरूरत है कि आप ऑर्गेनाइज्ड के साथ साथ अनऑर्गेनाइज्ड जो श्रमिक हैं उनको भी सिक्योरिटी दिलवाना, उनकी इनकम की गारंटी देना, उनके जॉब की गारंटी देना, उनको safe working conditions, safe work environment बराबर देना और उनके जॉब को जो इरेगुलर या कॉन्ट्रेक्चुअल, मैं कॉन्ट्रैक्टर वर्कर की बात यूनियन के साथ नहीं कर रहा हूं, कॉन्ट्रेक्चुअल, नए कोडों में कॉन्ट्रेक्चुअल वर्ड का बहुत प्रयोग है, पहले से भी कॉन्ट्रेक्चुअल वर्कमैन बहुत हैं, ऐसा नहीं है कि यह कुछ नया है, केवल उसको नाम अलग दे करके हम बात कर रहे हैं। तो जो इरेगुलर कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब्स को टेक केयर करेगा वो यूनियन है फ्यूचर में सक्सेसफुल यूनियन होंगी। तो यूनियन के लिए नंबर तीसरा जो ensuring social security, social security की जितनी भी स्कीम्स हैं, चाहे वो provident fund and miscellaneous provisions act 1952 में प्रोविडेंट फंड, फैमिली पेंशन और एम्प्लॉय डिपॉजिट लिंक स्कीम हो, या ईएसआई की स्कीम हो, वर्कमैन कंपेंसेशन हो, ग्रेचुटी हो या और स्कीम हो, बहुत सारी ऐसी स्कीम हैं जो आज आ रही हैं। भारत सरकार ने दत्तोपंत ठेंगड़ी एक उनका ट्रेनिंग का सेंटर है उसके द्वारा, या वीवी गिरी सेंट्रल गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूट है उसके द्वारा जो इन चीजों को जानकारी देने की व्यवस्था की है, उन सब की जानकारी देकर सोशल सिक्योरिटी को इंश्योर करेगा। वह उनका एक बड़ा विषय होगा, वह उनके महत्व को और बढ़ाएगा। तो जो फ्यूचर में है वो इन चीजों को काम करना उनके लिए आवश्यक होगा। तब उद्योग की तरक्की भारत में, उद्योग हो, सर्विस सेक्टर हो या हॉस्पिटल्स हो, एजुकेशन हो, एग्रीकल्चर हो, ऑटोमोबाइल हो, केमिकल इंडस्ट्री हो, फिल्म इंडस्ट्री हो और कोई भी हो, अब मैं तो कहता हूं रियल एस्टेट भी हो, तो उन सब चीजों में हम ग्रो कर पाएंगे और भारत को एक सुंदर तस्वीर देंगे और यही ट्रेड यूनियंस के महत्व को आगे बढ़ाएगा। तो ट्रेड यूनियंस का महत्व यदि ये इन सब कामों को करते रहेंगे तो बहुत अच्छा भविष्य। लेकिन यदि हम 1960 के ढर्रे पर, 1980 के ढर्रे पर काम करेंगे या आज हम 2000 की मानसिकता के साथ अपनी यूनियन चलाएंगे तो ना तो मैं सिक्योर हूं, ना मेरी यूनियन सिक्योर है, ना मेरा फ्यूचर सिक्योर है। तो आवश्यकता है हमें बदलते हुए परिवेश में, बदलती हुई मानसिकता की और बदलती हुई सोच के साथ विकास को लेकर आगे बढ़ने की, अपनी कॉम्पिटेंसी, अपने स्किल सेट को नीड के हिसाब से डेवलप करने की, सो फ्लोर पर अच्छी कंडीशंस, अच्छा वर्क एनवायरनमेंट इंश्योर करने की, तभी हम आगे बढ़ सकेंगे।
आज यदि मैं इकोनॉमी को बढ़ाना चाहूं, जिसमें Trade Unions का और या यूं कहिए जो ट्रेड यूनियन के मेंबर वर्कर्स हैं उनका रोल बहुत अहम है। कोई भी पूंजी, कोई भी उद्योगपति बिना श्रमिक के काम नहीं कर सकता। इसीलिए श्रमिक संगठनों का महत्व सदैव बना रहेगा, लेकिन सबका नहीं, केवल उनका जो प्रोग्रेसिव अप्रोच के साथ बदलते हुए वक्त में बदलती हुई मानसिकता के साथ आगे बढ़ेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ आप सबका।